तो हमारे प्यारे किसान भाइयों, आज का जो वीडियो होने वाला है वो बहुत ही मज़ेदार, इन्फॉर्मेटिव, धमाकेदार होने वाला है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही मस्त होगा, आप लोग ने थंबनेल में देख ही लिया होगा और मैं भी आपको बता देता हूँ कि किसानों को, मछली पालक जो होते हैं उनको क्या तेज़ी रखना चाहिए जो कि व्यापार लूट ना सके किसानों को। नए नए जो किसान होते हैं ना, उनके साथ व्यापार बहुत बुरा बर्ताव करते हैं, लूट लेते हैं। वो कहाँ कहाँ वो लूटने का प्रयास करते हैं, कहाँ कहाँ लूटते हैं, उनकी बातों पे हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। वो कौन कौन सी बातें हैं वो आज मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो किसान भाइयों, बहुत ही मेहनत लगता है एक मछली पालन को करने में, बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है किसानों को। पहले तो उनको अपने बच्चे की तरह पालिए, बड़ा कीजिए, बहुत सारा इन्वेस्ट कीजिए। जब हार्वेस्टिंग करने लगते हैं तो व्यापार कुछ से कुछ बोल करके नए किसानों का जो मछली का रेट है वो कम करवा देते हैं, कुछ से कुछ बोल के कुछ मतलब जल्दी से जल्दी वो कुछ भी करवा देते हैं। और ऐसे ही करने में जब नए किसान अच्छा से नहीं समझ पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, तो फिर बाद में उनको लॉस हो जाता है। तो वो क्या बोलते हैं कि मछली पालन में तो कोई फ़ायदा है नहीं, लॉस हो गया, प्रॉब्लम हो गया, तो अगले दिन अगले बार से मछली पालन मैं नहीं करूँगा, घाटे का सौदा है। तो आज मैं वो सारा कुछ आपको बताऊंगा। किसान भाइयों देखिए, बात क्या होता है, मछली हार्वेस्टिंग करते टाइम हमें जो बातों का ध्यान रखना है। मान के चलिए कि आपका मछली तैयार हो गया, मान के चलिए कि इस तालाब का जो मछली है वो तैयार हो गया, अब इसको सेल करना है। तो सबसे पहले व्यापार को कॉल कर देना है, वो आ जाएगा। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि जिस दिन मछली आप निकाल रहे हैं उस दिन आप ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार को कॉल करें। थोड़ा सा आपको उस दिन टाइम देना है व्यापार के लिए, फोर्स करना है व्यापार को कि मैंने एक दिन पहले से फीड बंद कर दिया है, आप आके मछली को ले जाइए। आपको इतना सा ध्यान रखना है, ये बात तो आपको ध्यान रखना ही है। उसके बाद अगर वो बोले कि एक रुपया कम करें, आप अगर मार्केट में मान के चलें तीस रुपया में निकल रहा है मछली, तो वो बोलेगा कुछ कम बेस करने के लिए, तो आपको कम बेस नहीं करना है, बोलना कि मार्केट में इसी रेट में है। तो आपको क्या करना है, अगर मछली को एक दिन, फर्स्ट दिन अगर आप मछली को एक रुपया कम करके भी सेल कर पा रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो वो आपके लिए बेनिफिट होगा। हाँ, अब घटा कहाँ होगा, दूसरे दिन से जब आप हार्वेस्टिंग कीजिएगा तो उस दिन से आपको मार्केट रेट पे आ जाना है, तीस रुपये पे आ जाना है, उनतीस रुपया में सेल नहीं करना, आपको तीस रुपया पे आ जाना है, क्योंकि उस दिन मछली का वेट जो होता है ना वो कम हो जाता है। अगर आप फिर अगले दिन से अगर उनतीस में ही बेचेंगे तो आपको लॉस लग जाएगा। तो पहला चीज़ यहाँ पे आपको सतर्क रहना है, पहली बात ये। अब दूसरी बात करते हैं किसान भाइयों की, दूसरी बात, वो जो व्यापार आएगा ना वो बोलेगा कि मछली तालाब का जो पानी है वो सुखा दीजिए। मतलब अगर पाँच फीट आपका पानी है तालाब में तो वो बोलेगा कि ढाई फीट कर दीजिए, तो आपको ढाई फीट नहीं करना है। पाँच फीट अगर पानी है तो आपको चार, साढ़े तीन से तो कम करना ही नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए मछली तो आप पाल रहे हैं ना, आपको पता है कि तालाब में कितना मछली है, व्यापार को तो पता नहीं है कि कितना मछली है तालाब में, ये तो आपको पता है।
तो व्यापार कुछ भी बोले उसके बातों पे ध्यान ध्यान नहीं देना है। वो बोलेगा ज़्यादा पानी कम करने ले तो के लिए तो नहीं करना है कम, क्योंकि मछली आपका अगर मोर्टेलिटी होना स्टार्ट हो जाएगा तो आप फिर देख नहीं पाओगे, उस मछली को सहन नहीं कर पाओगे, बर्दाश्त बहुत लॉस हो जाता है, फिर मरने लगता है तो फिर स्टार्ट ही हो जाता है। तो इसीलिए वो आपके ऊपर डिपेंड है। मच और देखिए किसान भाइयों, व्यापार क्या बोलेगा आपके साथ, वो बोलेगा कि मैं अपने से तालाब में जाल दे करके मछली को निकाल लूँगा, ये भी बोलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या बोलना है कि आपको बोलना है कि मैंने आदमी को रखा है, मैं आप मतलब कि मैं आपसे नहीं निकलवाऊँगा। वो बोलेगा कि मैं निकालने का दो रुपया कम दूंगा आपको, मतलब एक के जी में अगर एक सौ तीस रुपया के जी मार्केट रेट बिक रहा है तो वो बोलेगा आपको अट्ठाईस रुपया के जी दूंगा, एक सौ अट्ठाईस रुपया। तो आपको ऐसा नहीं करना, रेट कम नहीं करना है। हाँ, आपको बोलना है कि मैं खुद आदमी रखा हूँ, आप आके लीजिए, मैं आपको तालाब से मछली निकलवा कर दूँगा। तो ये तीसरी बात, ये आपको ध्यान रखना है। अब किसान भैया चौथी बात, जब आप मछली का वेट करके देते हैं ना तराजू पे, तराजू पे जब आप वेट करके देते हैं मछली का, तो वो जो तराजू है वो आपको खुद रखना है। डिजिटल अभी मार्केट में आराम से मिल जाता है चार से पाँच हज़ार में एक सौ के जी तक का नापने वाला, तो वही आपको ले लेना। अगर आपके तालाब में चालीस कुंटल पचास कुंटल माल है तो क्या प्रॉब्लम है उतना सा पाँच हज़ार खर्च करने में, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो तराजू आपको अपना खुद लेना है। व्यापार का जो तराजू है ना उसका दो रंग का रहता है। मार्केट में बेचने वाला वो जो एक एक के जी बेचता है तौल तौल के ग्राहक को, वो अलग रहेगा, और यहाँ से जो तालाब पर से वो ख़रीदेगा वो अलग रहेगा, समझ लीजिए आप। तो यहाँ से जो ख़रीदेगा अधिक माल ख़रीदेगा, वेट कम रहेगा। मार्केट में जो बेचेगा वो कम छोटा मछली रहेगा, लेकिन वेट वो अधिक कर देता है, आठ सौ ग्राम को एक के जी तक पूरा देता है। तो मैं सब व्यापार को नहीं बोल रहा हूँ, वैसे व्यापार को बोल रहा हूँ जो कि सच में करते हैं ऐसा, और ये बात सच है कि वो करते हैं ऐसा। तो और किसान भाइयों पांचवी बात, आप जब भी तालाब से मछली निकालें, ठीक है, मान के चले आप निकालना स्टार्ट कर दिया, जब भी तालाब से निकालें तो व्यापार को कैरेट जो होता है ना, प्लास्टिक का कैरेट, उसमें पैंतीस के जी लगभग मछली आ जाती है। तो जब भी आप निकाल के दें व्यापार को, तो व्यापार आपको बोलेगा कि पच्चीस के जी का एक धारा आपको देना है। वो बोलेगा, व्यापार बोलेगा आपको कि पच्चीस के जी का ही धारा मैं लूँगा। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है देना है या नहीं देना है। आपको बोलना है कि मैं नहीं दूंगा, पच्चीस के जी का धारा मैं आपको नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि वो पच्चीस के जी आप जब जब उसको दीजिएगा तौल के, हर बार वो हर बार पच्चीस के जी में तीन सौ चार सौ ग्राम एक्स्ट्रा लेगा। मतलब हर पच्चीस के जी में वो तीन सौ चार सौ ग्राम एक्स्ट्रा लेगा। तो आप समझ लीजिए लीजिए कि अगर वो एक क्विंटल मछली ले रहा है तो अगर चार सौ पाँच पाँच सौ ग्राम ले रहा है वो, तो दो के जी तो उसको ऐसे ही चलेगा, एक्स्ट्रा चलेगा। और जब आप मार्केट में ख़रीदने के लिए जाते हैं तो क्या वो एक सौ ग्राम भी एक्स्ट्रा देता है क्या?
नहीं देता है। ऊपर से एक के जी का 800 ग्राम का मछली वो एक के जी बना के दे देता है। जब आप मार्केट में लेने के लिए जाते हैं एक के जी दो के जी घर के लिए, तो ऐसा होता है ना। तो फिर जब वो ऐसा करता है तो मैं उसको कैसे दूँ? एक के जी में उसको चार सौ ग्राम, सॉरी पच्चीस के जी में उसको मैं चार सौ पाँच सौ ग्राम कहाँ से एक्स्ट्रा दूँ? मैं मैं भी तो अपना खेती कर रहा हूँ ना, मैं भी तो अपना धंधा कर रहा हूँ, बिजनेस कर रहा हूँ ना, तो मैं क्यों दूँ आपको, व्यापार को मैं क्यों दूँ बताइए। तो यही चीज़ व्यापार करता है नए नए किसानों के साथ। वो बोलेगा आपका आपका मछली छोटा है, कम रेट में दूंगा। तो पहले तो मैं आपको बता ही दिया हूँ कि प्रोडक्ट आपको अच्छा से बनाना है। मछली का साइज़ तो 900 ग्राम, एक के जी, सवा के जी तक रखना ही रखना है, तब भी आपको हार्वेस्टिंग करना है। उसके बाद अगर व्यापार ऐसा बोलता है कि आपका मछली छोटा है ना, तो आप सीधे बोलिए कि आपको लेना है तो लीजिए, नहीं तो आप जा सकते हैं। वो भी व्यापार जो है ना, वो जो व्यापार है बिचौलिए जो बीच में है ना, वो भी किसानों पे ही निर्भर है। अगर सारे किसान ऐसा बोलने लगे ना तो उसका भी काम ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए डरना नहीं है fish farming करने में। व्यापार कुछ भी बोले उसके बातों पे ध्यान नहीं देना, उसके बातों पे चलना नहीं है किसान भाइयों। मैं आपका छोटा भाई हूँ, इसलिए मैं इतनी इतना ग्राउंड सब बात बता रहा हूँ आपको किसान भाइयों। मुझे किसानों को सपोर्ट करना है, आ, कैसे आगे बढ़ाना है, कहाँ कहाँ पे ध्यान रखना है, वो चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय किसान भाइयों। जय हिंद, जय भारत।